हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत लोग का कमेंट था कि 7 मई को एग्ज़ाम होगा कि इस एग्ज़ाम को आगे भी बढ़ाई जा सकती है। दोस्तों, हमें यह नहीं लगता कि इस एग्ज़ाम को आगे बढ़ाएगी, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी 3-4 बार एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर चुकी है, रद्द कर चुकी है। अगर इस बार रद्द हो होगी किसी कारणवश तो वो बात की बात है, लेकिन ये 7 मई जो आपका एग्ज़ाम है ये हमें नहीं लगता कि आगे बढ़ाएगी। जैसे ही कुछ आयोग द्वारा इन्फॉर्मेशन दिया जाता है तो मैं इस पे कोशिश करूंगा वीडियो बनाना और आप तक पहुंचाना। अगर चैनल पे नए हैं तो subscribe, like और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, रही बात अगर 7 मई को आपका एग्ज़ाम फिक्स है कि ले लिए ले लिए जाएंगे आयोग द्वारा, तो करेंट अफेयर तो करेंट अफेयर के लिए बहुत दोस्त पूछ रहे थे कितने साल का करेंट अफेयर पढ़े। उसके बाद बहुत दोस्त ये भी कमेंट किए हुए थे कि क्वेश्चन सेट हो गया होगा कि नहीं हुआ होगा। दोस्तों, क्वेश्चन एक महीना पहले ही सेट हो जाता है, क्योंकि एग्ज़ाम 7 मई को है तो क्वेश्चन सेट हो चुका होगा, हमें यह लगता है। खैर, आप लोगों को क्या लगता है वो कमेंट में बता सकते हैं। क्वेश्चन आप लोगों का सेट हो चुका होगा 67वीं bpsc PT का, क्योंकि एग्ज़ाम में काफ़ी कम दिन बचे हैं। रही बात इसमें करेंट अफेयर को कैसे पढ़ा जाए, उसके बाद करेंट अफेयर के लिए आप 6 मंथ का करेंट अफेयर है वह आप लोग पूरे तरीके से दो बार तीन बार खंगाल लीजिए, पढ़ लीजिए। कोई हाईलाइट न्यूज़ है उसको 2-3 बार 4 बार पढ़ने का प्रयास कीजिए। उसके बाद नेशनल करेंट अफेयर से ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं और बिहार के करेंट अफेयर से 10 या 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये सभी जानते हैं। इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग उसमें देखेंगे कि करेंट अफेयर के लिए मैगज़ीन कौन अच्छा है और तमाम सारे बिंदु पर पॉइंट पर बात करेंगे। इसमें हम बात कर लेते हैं कि आ, दोस्तों, बहुत दोस्त का ये भी कमेंट था कि सब्जेक्ट वाइज वीडियो bpsc आयोग द्वारा कुल 8 सब्जेक्ट से पीटी में एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उस पर सब्जेक्ट वाइज वीडियो लाना, यानी टॉपिक कौन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों पढ़ना तो है आपको समुद्र, लेकिन अगर समुद्र में ये पता हो जाए कि कौन पढ़ना है तो आसान हो जाता है रास्ता, समुद्र पार करना आसान हो जाता है। अगर वही नहीं पता होता है किसको पढ़ना है किसको छो-, छोड़ना है, तो समुद्र में आप रेंगते रहिए, कभी आपका syllabus कंप्लीट नहीं होगा। खैर रही बात, मैं टॉपिक वाइज क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, कौन से चैप्टर में कितने टॉपिक पढ़ने हैं, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जा रहा है, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। दोस्तों मान लो तो हार है, अगर ठान लो तो जीत है। तो आप पर यह डिपेंड करता है कि आप मानते हैं कि ठानते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you, thank you so much. अगर चैनल पे नए हैं तो subscribe, like और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।